लाल बहादुर शास्त्री और गांधी जी के बीच में एक बात कॉमन है। इन दोनों का जन्मदिन दो अक्टूबर को पड़ता है। एक और चीज हुई थी दो अक्टूबर को, गेस करोगे?
हाँ हाँ, सिर्फ मैं ही नहीं पूरी दुनिया जानती है कि 2 अक्टूबर और 3 अक्टूबर को Vijay Salgaonkar उनकी पूरी फैमिली के साथ कहाँ पर गए थे, क्यों गए थे, क्या खाया था, क्या पिया था, कहाँ पे बैठे थे, कब रिटर्न आए थे, सारी चीज़ें, सारी डिटेल्स काफ़ी अच्छे तरीके से हम सभी को याद है, right? Well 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 it's been seven years और अभी भी Vijay Salgaonkar की फैमिली टॉर्चर हो रही है पुलिस के द्वारा, क्योंकि आईजी मीरा देशमुख को अपने बेटे की बॉडी अभी तक नहीं मिली है और क्योंकि वो एक माँ है तो बिल्कुल भी मूव ऑन नहीं कर पा रही है इस इंसिडेंस को लेकर। Drishyam 2 आ चुकी है थिएटर्स में ऑलरेडी और Drishyam 1 और Drishyam 2 के बीच सात साल का फासला ऑलरेडी है और इसके बावजूद Drishyam 1 की पूरी की पूरी स्टार कास्ट बिल्कुल वैसे की वैसे यहाँ पर आ, ली है। तो I think वो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है, क्योंकि आप आप लोग मूवी जैसे शुरू होती है आप दूसरे ही मिनट से मूवी के साथ रिलेट कर पाते हो। हर कैरेक्टर की बैक स्टोरी आपको पता है, हर कैरेक्टर के साथ आपका एक इमोशनल बॉन्ड ऑलरेडी क्रिएट हो चुका है और इसकी वजह से मूवी काफ़ी अच्छे तरीके से आप समझ सकते हो। इस मूवी को जाने से पहले मेरा सबसे बड़ा कंसर्न ये था कि यार अब ना सात साल हो चुके हैं और क्या मुझे पहले पहला जो पार्ट है दृश्यम का, मैं बॉलीवुड के बारे में ही बात कर रही हूँ, तो क्या वो देखना ज़रूरी है और उसके बाद ही मुझे Drishyam 2 समझ में आएगी? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Drishyam 2 जैसे शुरू होती है उसके बीच एक सॉन्ग है और उस पूरे गाने में Drishyam 1 का पूरा फ्लैशबैक आपको दिखाया गया है, जिसकी वजह से आपकी कुछ भी डिटेलिंग आप छो, छोड़ते नहीं हो और सारी मूवी आपको फटाफट आंखों के सामने आ जाती है। वेल, Drishyam 1 और Drishyam 2 दोनों भी बॉलीवुड में जो बनाई गई है, मैं सिर्फ और सिर्फ उसी के बारे में आज बात करूंगी। हालांकि ये रिव्यू सिर्फ Drishyam 2 का ही है, क्योंकि Drishyam 1 और Drishyam 2 जो मलयालम बनी बनी हुई है ऑलरेडी मलयालम लैंग्वेज में, वो मैंने अभी तक नहीं देखी है। एंड I am pretty sure कि मेरी ही तरीके मेरे ही तरह आप सब लोग भी ओवरऑल जितना भी मैंने रिसर्च किया तो मुझे पता चला कि 80 से 90 प्रतिशत जो लोग हैं उन्होंने मलयालम वर्जन नहीं देखा हुआ है, वो डायरेक्टली पहले बॉलीवुड ही मूवी देख रहे हैं और उसकी वजह से हमारे लिए ये काफ़ी फ्रेश स्टोरी है और काफ़ी नया प्लॉट है, काफ़ी सारे ट्विस्ट एंड Turns है, काफ़ी खूबसूरत एक जर्नी है मुझे लगता है दृश्यम की। और आ, क्योंकि अब आ, जो मलयालम का वर्जन है उसके बारे में बात नहीं कर रही हूँ, तो मैं डायरेक्टली आ जाती हूँ हमारे कास्टिंग के ऊपर। जो बॉलीवुड Drishyam 2 में कास्टिंग की गई है, Ajay Devgan Vijay Salgaonkar के रोल में है, बाकी की सारी की सारी कास्टिंग सेम है और पूरी की पूरे जितने भी एक्टर्स हैं, चाहे वो साइड एक्टर्स हो, सारे लोग बिल्कुल उसी एनर्जी के साथ, उसी इमोशन के साथ और उसी एक वो होता है एक स्पार्क जो होता है अपने अपने एक्टिंग का, जो वो छोड़ के गए थे दृश्यम के वन में, उसी स्पार्क के साथ वो ऑलरेडी यहाँ पर हम सभी के सामने कम बैक करते हैं, तो वो एक अलग ही खुशी आपको महसूस होती है। कहीं पर भी आपको कोई भी एक्स्ट्रा सीन नहीं लगेगा। हाँ, पहले हाफ की अगर हम बात करें तो स्टोरी थोड़ी सी स्लो आपको फील होएगी, होगी वो इसलिए क्योंकि छोटी छोटी चीज़ें जो बिल्टअप उन्होंने की है वो आखिर में जाके जब स्टोरी पूरी कंक्लूड हो रही है तब आपको पता चलेगा कि वो सीन बहुत इंपॉर्टेंट था इस स्टोरी को आगे लाने के लिए। अब Drishyam 2 में नया क्या है तो दो कैरेक्टर्स इंट्रोड्यूस हो चुके हैं। सौरभ शुक्ला जी है जो मूवीज़ फिल्में लिखते हैं और आ, उन्होंने इस पूरी फिल्म में आखिर में जो ट्विस्ट लाया है वो बहुत ही ज़्यादा गूजबम्स और हैरान और पता नहीं कुछ अलग ही फीलिंग्स देने वाला था। तो उनका रोल जितना छोटा है वो उतना ही स्ट्रांग है। उसी के साथ साथ Akshaye Khanna, oh God let me tell you, वो अपने रोल में इतने अमेजिंग काम कर रहे हैं कि आपको लेजिट वो जब जब स्क्रीन पे आ रहे तब तब आपको डर लगेगा उनको देखने के बाद।
दुश्मन को हराने का मौका अक्सर दुश्मन आपको खुद देता है। आपका गार्डन काफी इंटरेस्टिंग है, देख के कुछ याद आ गया। कुछ नहीं कर सकते।
यस yes. uh, पहले पार्ट की अगर हम बात करें तो Tabu और Ajay Devgan लीड कैरेक्टर्स में थे, हालांकि अपोजिट थे एक दूसरे के, पर तभी मैं कहूँगी कि दोनों को इक्वल इंपॉर्टेंस था।
एविडेंस है। वो बच गया क्योंकि मैंने एक चौथी फेल को अंडर एस्टिमेट करने की गलती की थी। फंसेगा क्योंकि उसने एक माँ को अंडर एस्टिमेट करने की गलती की।
Drishyam 2 में Tabu के जो सीन्स है वो काफ़ी कम है, वो एक थोड़ी सी मुझे डिसअपॉइंटमेंट लगी, पर मुझे लगता है कि ठीक है, uh, जो पूरा एक आईजी का जो एक ऑरा था वो Akshaye Khanna के जिम्मे दिया गया था, इसलिए शायद उनका रोल थोड़ा सा कम कर दिया गया था। बट जब जब Tabu स्क्रीन पे आ रही है तब तब डेफिनेटली वो एक माँ जो है वो स्ट्रॉन्ग माँ जो बिल्कुल हार नहीं मानना चाहती और चाहे बाय हुक और by crook but she just wants to find her son's body and I feel कि she can go to any length, वो उन्होंने प्रूव कर दिया है अपने कैरेक्टर के ज़रिए। um, अगर हम बात करें इसके पूरे एक overall location, cinematography and everything के बारे में, क्योंकि अगर हम Drishyam 1 की बात करें तो निशिकांत कामत जी जो आज हम सभी के बीच नहीं है अनफॉर्चुनेटली कोविड में वो चल बसे, पर उनके बाद काफ़ी बड़ी जिम्मेदारी थी अभिषेक पाठक के ऊपर, क्योंकि सेकंड पार्ट जो हमेशा से एक होता है कि जब पहला पार्ट आपका बहुत ही सक्सेसफुल रहता है तो जब सेकंड पार्ट आप बनाते हो कोई भी सीक्वल तो बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है, क्योंकि फेलियर के चांसेस ज़्यादा होते हैं। पर यहाँ पे पहली बार ऐसे हो रहा है कि पहला पार्ट जो है उससे बहुत दुगना तिगुना दस गुना ज़्यादा अच्छा, ज़्यादा अच्छा म्यूज़िक, ज़्यादा अच्छा सिनेमेटोग्राफी, ज़्यादा अच्छी एक्टिंग, ज़्यादा अच्छे डायलॉग, ज़्यादा अच्छे स्क्रीन प्ले, एवरीथिंग सब कुछ ज़्यादा अच्छा है। तो Abhishek Pathak I think he has done such a great job कि आपको वो डिफरेंस महसूस भी नहीं होगा, आपको लगेगा भी नहीं कि एक डिफरेंट डायरेक्टर की विजन के तौर पर आपको ये मूवी दिखाई जा रही है। अगर हम बात करें लोकेशंस और सिनेमेटोग्राफी के बारे में, काफ़ी ब्यूटीफुल सा डार्क इंटेंस एक डेप्थ वाली एक कॉन्ट्रास्ट थीम उन्होंने पूरी मूवी में हमें महसूस होती है। And this is not the first time that Bollywood has used Goa as a location, as a film location, पर इसके पहले भी जितने भी जगह पे जितने भी मूवीज़ में गोवा दिखाया गया है, I am giving you like hundred percent surety की Drishyam 2 में जिस प्रकार से गोवा को दिखाया गया है आपको कल वहां पर जाने का मन होगा। इतने ब्यूटीफुली लोकेशंस को उन्होंने दिखाया गया है एंड I think मतलब आप गोवा के प्यार में मतलब पड़ जाओगे, इतना ब्यूटीफुली गोवा को दिखाया गया है। तो Uh, सबसे पहले मैं अभी सारे पॉजिटिव पॉइंट्स के बारे में बात करूंगी। बीजीएम काफ़ी अच्छा है। पहले पार्ट में दम घुटता है वो such a nice song I feel, पर उसके बाद जाके अब Drishyam 2 में काफ़ी बड़ी जिम्मेदारी थी जो यहाँ पर देवी श्री प्रसाद जी जो है उनके द्वारा यहाँ पर म्यूज़िक दिया गया है और बहुत ही ब्यूटीफुल म्यूज़िक है, ट्रस्ट मी। पूरी मूवी को वो जो बैकग्राउंड म्यूज़िक है, जहाँ जहाँ पर अलग अलग म्यूज़िक इस्तेमाल किया गया है वो जस्टिफाई कर रहा है। अब बात करते हैं इस मूवी के नेगेटिव पॉइंट्स के बारे में। हालांकि ज़्यादा कुछ है नहीं, पर सबसे पहला पॉइंट नेगेटिव पॉइंट ये है कि ये रीमेक है, तो क्योंकि जो ऑलरेडी लोग मलयालम वर्जन देख चुके हैं उनके लिए कुछ भी नया नहीं है इसमें। पर हाँ, कुछ सीन्स हैं जो थोड़े से अलग तरीके से दिखाने की कोशिश की गई है, इतना मैं बोल सकती हूँ जितना मेरे सुनने में आया है। और जो एक अगला नेगेटिव पॉइंट है वो यही है कि Tabu के सीन्स जो है वो काफ़ी कम है, तो I really wanted to see more of her acting. But apart from this, trust me, ये ऐसी फिल्म साबित होगी 2022 के ख़त्म होते होते जो bollywood की नैया पार करने वाली है। और जिस प्रकार से रिस्पॉन्स भी मिल रहा है, I think मुझे ये पर्सनली फिल्म बहुत ज़्यादा पसंद आई है। और हाँ, अब सबसे बड़ा चेरी ऑन द केक वाला moment, let me tell you, इस मूवी की पूरी जो जान है ना वो है आखिर के 15 मिनट। मैं मजाक नहीं कर रही हूँ, पर नासिक के थिएटर में लोग नाच रहे थे, लिटरली लोग नाच रहे थे। I wish कि मैं उनका वीडियो बनाती, पर मुझे वो फिल्म में मैं इतना खो चुकी थी कि मुझे वो मोमेंट मिस नहीं करना था। बट ट्रस्ट मी, आप लोगों की मुंह से सीटियां निकलने वाली है, ट्विस्ट एंड टर्न जो आखिर के 15 मिनट में है। और अगर नहीं सीटी निकली तो मुझे बताना कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली। वेल, ये था मेरा Review Drishyam 2 को लेकर। आप लोगों का कैसा Review है आप मुझे बता सकते हैं कमेंट्स में। और हाँ, अभी भी ये मूवी थिएटर में है तो जाना बिल्कुल मत भूलना। और ज़्यादा से ज़्यादा लोग प्लीज़ अच्छे मूवीज़ को सपोर्ट कीजिए, even if it's a remake. मैं चाहती हूँ कि कुछ रीमेक्स ऐसे बन चुके हैं ऑलरेडी, जैसे कि कबीर सिंह है, जैसे कि विक्रम वेधा, जिन्होंने प्रूव कर दिया कि अगर आपके एक्टर्स में दम है तो चाहे रीमेक हो या, या फिर कुछ हो, आपका जो ये फिल्म प्रोजेक्ट है वो सक्सेसफुल रहेगा ही रहेगा। एंड येस, I feel कि हमें अच्छे मूवीज़ को सपोर्ट करना चाहिए। इसी सोच के साथ फिलहाल वक्त हो चला आप सभी को टाटा बाय बाय बोलने का। Don't forget to like, share and subscribe to City Lights, क्योंकि और भी बहुत सारे वीडियोस आने वाले हैं। And till then, peace out.